नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
सोशल मीडिया पर आज भी अटल बिहारी वाजपेयी की बातें हर उम्र के लोगों के दिलों पर गहरा प्रभाव डालती है, चाहे संसद में उनकी राजनीतिक बातें हो या साहित्य के मंच पर उनकी कविताएं। अटल बिहारी वाजपेयी की बातों में राष्ट्र प्रेम सर्वोपरि रहा। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की आज निन्यानवीं जयंती है। आइए पूर्व प्रधानमंत्री की उन प्रेरक बातों को याद करें जो हमेशा अमर रहेंगे। उन्होंने कहा, मैं 40 साल से इस सदन का सदस्य हूं। सदस्यों ने मेरा व्यवहार देखा, मेरा आचरण देखा, लेकिन पार्टी तोड़कर सत्ता के लिए नया गठबंधन करके अगर सत्ता हाथ में आती है तो मैं ऐसी सत्ता को चिमटे से भी छूना पसंद नहीं करूंगा। मैं अपनी सीमाओं से परिचित हूं, मुझे अपनी कमियों का एहसास है। निर्णायकों ने अवश्य मेरी न्यूनताओं को नजरअंदाज करके मुझे निर्वाचित किया है। सद्भाव में अभाव दिखाई नहीं देता। यह देश बड़ा अद्भुत है, बड़ा अनूठा है। किसी भी पत्थर को सिंदूर लगाकर अभिवादन किया जा सकता है। आतंकवाद एक नासूर बन गया है, ये मानवता का दुश्मन है। मेरा कवि हृदय मुझे राजनीतिक समस्याओं का सामना करने की शक्ति देता है, विशेषकर उन समस्याओं का जिनका मेरी अंतर आत्मा पर प्रभाव पड़ता है। व्यक्ति को सशक्त बनाने का अर्थ है राष्ट्र को सशक्त बनाना, और सशक्तिकरण का सबसे अच्छा काम तीव्र सामाजिक परिवर्तन के साथ तीव्र आर्थिक विकास है। हमारा लक्ष्य अनंत आकाश जितना ऊंचा हो सकता है, लेकिन हमारे मन में एक दूसरे का हाथ थामकर आगे बढ़ने का संकल्प होना चाहिए, क्योंकि जीत हमारी होगी। जीत और हार जीवन का हिस्सा है, जिसे संभाव से देखना चाहिए। हिंसा किसी भी चीज में योगदान नहीं देती है। निरक्षरता और निर्धनता का बड़ा गहरा संबंध है। जो राजनीतिक में रुचि लेता है वो साहित्य के लिए समय नहीं निकाल पाता और साहित्यकार राजनीति के लिए समय नहीं दे पाता। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो दोनों के लिए समय देते हैं, वे अभिनंदनीय हैं। मेरे पास न तो दादा की दौलत है और न ही पिता की संपत्ति। मेरे पास सिर्फ मेरी माँ का आशीर्वाद है, जो इन सबसे बहुत बड़ा है। आप मित्र बदल सकते हैं मगर पड़ोसी नहीं। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक फैला हुआ यह भारत एक राष्ट्र है, अनेक राष्ट्रीयता का समूह नहीं है। सूर्य एक सत्य है जिसे झुटलाया नहीं जा सकता, लेकिन ओस की बूंद भी तो एक सच्चाई है। ये बात अलग है कि यह क्षणिक है। इंसान बनो केवल नाम से नहीं, रूप से नहीं, शक्ल से नहीं, बल्कि हृदय से, बुद्धि से, ज्ञान से बनो।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।